यह है क्लास एट्थ का इंग्लिश का चैप्टर the tiger, जो कि विलियम ब्लेक की एक पोयम है, जिसमें उन्होंने टाइगर की क्रिएशन पे कुछ क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। और यहाँ पे इन्होंने टाइगर की स्पेलिंग जो लिखी है वो है T Y G E R, क्योंकि उस समय में जब ये पोइट william blakes ने ये पोयम लिखी थी तो वहाँ पे टाइगर की स्पेलिंग ये कॉमन थी। तो इन्होंने लिखा है tiger tiger burning bright in the forest of the night, यानी वो टाइगर को कहना चाहते हैं कि कि फॉरेस्ट में रात, मतलब जंगल में रात के समय अंधेरे में, अगर घने अंधेरा है तब भी जो है शेर जो है बिल्कुल चमक रहा होता है, एक बर्निंग ब्राइट की तरह, यानी आ, जलती हुई आग की लपटों की तरह, क्योंकि उसके ऊपर ऑरेंज कलर की धारियाँ होती हैं जो रात में चमकती है। अब वो क्वेश्चन पूछते हैं what immortal hand or eye could frame this fearful symmetric. अब यहाँ पे इन्होंने इमोर्टल हैंड का यूज़ किया है, तो इमोर्टल कौन होता है? जो अमर होता है, यानी भगवान को। तो यहाँ वो पूछते हैं वो कौन से भगवान के हाथ होंगे या आइस होंगी जिन्होंने तुम्हें जैसे खतरनाक क्रिएचर को बनाया होगा। फिर वो कहते हैं in what distance deep or skies burn the fire of the thine eyes, और वो कहाँ से ये जलती हुई आग जो है वो कहाँ से लाया होगा और तुम्हारी आंखों में उसने ये आग डाली होगी जिससे वह तुम्हारी आंखें इतनी चमकती हैं आग की तरह। तो वो कौन सी जो है हेवन से या फिर या तो वो स्वर्ग से या फिर नर्क से, कहाँ से वो ऐसी आग को लाया है और तुम्हारी आंखों में डाली है और तुम्हारी आंखें बनाई हैं। On what wings dare he aspire, what hand dare seize the fire, वो कौन से वो ऐसे पंख होगा जिसका उन, जिनका उन्होंने इस्तेमाल किया होगा, गॉड ने कौन से पंखों का इस्तेमाल किया होगा तुम्हारे लिए इस आग को लाने के लिए, इस आग को पकड़ कर लाने के लिए कैसे वो लाए होंगे तुम्हारे लिए इस आग को। अब वो कहती हैं when the star threw their drawn their spears, यानी जब तुम बनकर तैयार हो गए होंगे तो सितारों ने भी अपने भाले तुम्हारी तरफ फेंके होंगे तुम्हें मारने के लिए। And water heaven with their tears, और उनकी आंखों से जो है, आंसुओं से जो है पूरा स्वर्ग भर गया होगा, पूरा स्वर्ग पानी पानी हो गया होगा, पूरे स्वर्ग जो है डूब गया होगा उनके आंसू में। डिड ही स्माइल, अब यहाँ पे ही किस कौन यूज़ हो रहा है, ही गॉड के लिए, यानी जो क्रिएटर है। तो यहाँ कहते हैं वो did he smile his work to see, क्या जिसने तुम्हें बनाया, तुम्हें बनने के बाद क्या वो तुम्हें देखकर खुश हुआ होगा, अपनी क्रिएशन पे खुश हुआ होगा। Did he who made the lamb make thee, और वो कहते हैं क्या वो वही है जिसने लैम्ब को बनाया। अब लैम्ब क्या होता है, एक भेड़ होती है, जो छोटी सी भेड़ होती है, लैम्ब का मतलब भेड़ का बच्चा होता है। तो यहाँ पे वो कहते हैं क्या वो क्रिएटर, ये क्रिएटर वही है जिसने लैम्ब ने बनाया और तुम्हारे तुम्हारे जैसे खतरनाक जानवरों को भी बनाया, क्या ये वही है। अब आती है tiger tiger burning bright in the forest of the night, what immortal hand or eye dare frame the fearful symmetry. अब ये वाली जो लास्ट पैराग्राफ है, चार लाइंस, ये दोबारा से फर्स्ट पैराग्राफ की लाइन आ गई है और उसका भी वही मीनिंग है। ठीक है, तो ये चैप्टर सिर्फ इतना ही था और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा and thank you for watching.